लोग जानते हो कि SSC MTS में दो प्रकार की पोस्ट होती है, पहली ग्रुप सी की पोस्ट और दूसरी ग्रुप डी की पोस्ट। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर ज़्यादा Marks ऑब्टेन करते हो तो आपको यहाँ पर ग्रुप सी की पोस्ट दे दी जाती है, जिसमें आपको कस्टम डिपार्टमेंट या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में आपकी ड्यूटी लगाई जाती है, जो एक बहुत ही रेस्पेक्टेड और हाई लेवल की जॉब होती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जनरल कैटेगरी साथ ही में ओबीसी कैटेगरी, एससी एसटी वालों को यहाँ पर कम से कम कितने Marks लाने होंगे, जिससे कि आपको यहाँ पर SSC MTS में एक अच्छी पोस्ट यानी कि ग्रुप सी की पोस्ट मिल सके। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लाइक गया बाढ़ में, सब्सक्राइब गया तेल लेने, आप डायरेक्टली वीडियो देखिए। तो फ्रेंड्स आज की जो ये वीडियो है ये SSC MTS वाले सभी कैंडिडेट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जो बातें बताने वाला हूं ये ना ही तो आपको कभी भी किसी ने यूट्यूब पर बताई होगी और ना ही तो आपने कहीं ऑफलाइन सुनी होगी। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने SSC MTS की एक प्लेलिस्ट बना रखी है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इस प्लेलिस्ट में वो सारी वीडियोज अवेलेबल है जो SSC MTS वाले कैंडिडेट्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट वीडियोज है, क्योंकि फ्रेंड्स जब तक आपके SSC MTS के एग्जाम पैटर्न और यहाँ पर सिलेक्शन का प्रोसेस का कॉन्सेप्ट माइंड में क्लियर नहीं होगा तब तक आप SSC MTS की सही से तैयारी नहीं कर पाएंगे और ना ही तो आप यहां पर ज्यादा Marks ऑब्टेन कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स इस प्लेलिस्ट का जो सबसे पहला वीडियो है, इस वीडियो में मैंने बता रखा है कि किस प्रकार से आप सिर्फ यहां पर एक महीने की पढ़ाई करके SSC MTS के एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप सिर्फ इस एक वीडियो को ही देख लेते हैं तो भी आपके यहाँ पर SSC MTS परीक्षा 2019 के टायर फर्स्ट में आपको 15 से 20 नंबर का आसानी से फायदा मिल जाएगा। 15 से 20 नंबर आपको यहां से बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स सभी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप ये वीडियोज आसानी से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कि आपको यहां पर कितने नंबर लाने पर आसानी से अच्छी पोस्ट मिल जाएगी SSC MTS में। तो फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं मैंने स्क्रीन पर SSC MTS के टायर फर्स्ट एग्जाम की कट ऑफ 2016 वाली लिख रखी है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो टायर फर्स्ट की कट ऑफ होती है ये आपके इंडिया वाइज जाती है और जो आपके टायर सेकंड की कट ऑफ होती है वो आपके स्टेट वाइज जाती है। तो फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं 2016 का जो टायर फर्स्ट की कट ऑफ थी ये यहाँ पर ऑल इंडिया वाइज गई थी, जो जनरल की यहाँ पर 110 नंबर गई थी। क्योंकि फ्रेंड्स जो SSC MTS का 2016 का एग्जाम था वो 150 नंबर का था, जिससे कि यहां पर जनरल वालों की कट ऑफ 110 नंबर गई थी, मतलब कि चौहत्तर परसेंटेज गई थी। और ओबीसी वालों के यहां पर 101 नंबर कट ऑफ गई थी, मतलब कि अड़सठ परसेंट गई थी। एससी वालों की 100 Marks मतलब कि 67 परसेंटेज और एसटी वालों के यहां पर 87 Marks मतलब कि 58 परसेंटेज। तो फ्रेंड्स यहां पर आपके लिए एक बहुत ही बड़ी समझने की बात है, थोड़ा आप ध्यान देकर सुनिएगा कि फ्रेंड्स जो यहां पर आपके SSC MTS के टायर फर्स्ट में जितने भी आपके Marks आते हैं उसी के आधार पर आपकी टायर फर्स्ट की कट ऑफ बनती है। और दोस्तों आपके टायर सेकंड की कट ऑफ भी आपके इसी Marks के आधार पर बनती है। जो आपका टायर सेकंड एग्जाम होता है वो सिर्फ आपके यहाँ पर क्वालिफाइंग नेचर का होता है, मतलब कि सिर्फ आपको उसे क्वालिफाई करने का होता है, उसके Marks आपके कभी भी फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ते हैं। सबसे पहले आपके टायर फर्स्ट की कट ऑफ बनती है, उसके बाद में आपके यहाँ पर टायर सेकंड का एग्जाम होता है और उसके बाद में जो लोग टायर सेकंड में यहां पर पास हो जाते हैं, क्वालिफाई कर जाते हैं, उन्हीं लोगों की फिर से यहां पर टायर फर्स्ट की कट ऑफ बनती है और जो यहां पर टायर फर्स्ट से टायर सेकंड की जो कट ऑफ होती है वो थोड़ी सी ज्यादा चली जाती है।
तो फ्रेंड्स ये बात हो गई अपने टायर फर्स्ट की। चलिए अब 2016 के टायर सेकंड की बात कर लेते हैं। उसके बाद में हम आपको बताते हैं कि इस बार आपको कितने Marks लाने होंगे जिससे कि आपको यहाँ पर सबसे अच्छी पोस्ट जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट या फिर कस्टम डिपार्टमेंट में मिल सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टायर सेकंड की यहाँ पर कट ऑफ है, मतलब कि जो टायर फर्स्ट की है लेकिन टायर सेकंड के बाद में इसे यहाँ पर फिर से घोषित किया जाता है। तो फ्रेंड टायर सेकंड की जो आपके कट ऑफ होती है वो यहाँ पर स्टेट वाइज जाती है, मतलब कि हर स्टेट की अलग अलग जाती है। लेकिन फिर भी फ्रेंड मैंने यहाँ पर जो जितने भी भारत के स्टेट है उन सभी स्टेट की मैंने यहाँ पर एक एवरेज निकाल लिया है। जनरल के लिए कितना एवरेज है, ओबीसी के लिए कितना एवरेज है, एससी एसटी सभी के लिए मैंने यहाँ पर एवरेज निकाल दिया। जैसे कि किसी स्टेट की यहाँ पर 135 कट ऑफ गई है तो किसी की यहाँ पर 124 गई है, मतलब हम इस जनरल की बात कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स इस हिसाब से आपका यहाँ पर एक एवरेज जनरल के लिए सेकंड मतलब टायर सेकंड की जो कट ऑफ होती है उसका 128 Marks जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं 2016 का टायर सेकंड की जो एवरेज ऑल स्टेट की जो कट ऑफ है वो जनरल कैटेगरी के लिए 128 Marks गई थी, मतलब कि पिचासी परसेंटेज 150 की बात कर रहे हैं। तो, तो फ्रेंड्स आपके यहाँ पर 150 में से ये कट ऑफ गई है। फिर अगर ओबीसी की बात करें तो फ्रेंड्स आपके यहाँ पर 126 कट ऑफ गई थी, मतलब कि चौरासी परसेंटेज गई थी ओबीसी के लिए। एससी की कट ऑफ यहाँ पर 124 गई थी, जो एक एवरेज है सभी स्टेट के लिए, जो यहाँ पर एट्टी परसेंटेज गई थी। और एसटी की जो यहाँ पर कट ऑफ है ये एक Marks गई थी, मतलब कि सेवेंटी परसेंटेज गई थी। तो फ्रेंड्स इस बार वैसे तो कट ऑफ आपके ऊपर जानी ही है, इससे तो कट ऑफ वैसे भी इस बार ज़्यादा जाएगी, क्योंकि हर बार जैसे जैसे एग्जाम होते हैं एक दो साल बाद में तो कट ऑफ उसकी ऊपर जाती ही रहती है। तो फ्रेंड्स जनरल तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं कि SSC MTS परीक्षा 2019 में आपको सबसे अच्छी पोस्ट मतलब कि ग्रुप सी की पोस्ट कितने नंबर लाने पर मिलेगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल कैटेगरी की। तो फ्रेंड्स पिछली बार आपके जो टोटल पेपर था वो 150 Marks का था, लेकिन दोस्तों इस बार आपके SSC MTS परीक्षा 2019 का जो टोटल पेपर होगा वो 100 Marks का होगा। तो फ्रेंड्स पिछली बार 2016 में आपके यहाँ पर टायर सेकंड कट ऑफ थी वो जनरल वालों के लिए यहाँ पर एट्टी परसेंटेज गई थी। तो दोस्तों वैसे तो हर साल यहाँ पर कट ऑफ थोड़ी बहुत ऊपर जाती है, तो दोस्तों यहाँ पर आपके Selection होने के लिए लगभग इस बार आपकी कट ऑफ जनरल के लिए 88 परसेंटेज यानी कि 88 Marks जा सकती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी सबसे अच्छी पोस्ट चाहिए तो आपको यहाँ पर लगभग 92 प्लस Marks लाने होंगे, जिससे कि आपको यहाँ पर अपनी मनपसंद पोस्ट मिल जाएगी, मतलब कि सबसे अच्छी पोस्ट मिल जाएगी। फिर फ्रेंड्स अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की यहाँ पर 2016 में टायर सेकंड की जो कट ऑफ है वो यहाँ पर चौरासी परसेंटेज गई थी, मतलब कि इस बार 2019 के लिहाज से देखें तो चौरासी Marks गई थी। लेकिन दोस्तों आपको अपनी सबसे अच्छी पोस्ट लेनी है तो यहाँ पर आपको लगभग इस बार 90 से लेकर 92 के बीच में Marks लाने होंगे ओबीसी वालों को, जिससे कि आपको यहाँ पर सबसे अच्छी पोस्ट मिलेगी। फिर एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी वालों के यहाँ पर 83 परसेंटेज 2016 में गई थी और इससे ऊपर थोड़ी बहुत जाएगी, और फिर भी आप अपनी सबसे अच्छी पोस्ट लेना चाहते हैं तो इस बार आपके यहाँ पर लगभग आपके 86 से लेकर 88 नंबर के बीच में आपको लाने होंगे, जिससे आपको सबसे अच्छी पोस्ट मिल जाएगी। फिर फ्रेंड्स बात कर लेते हैं एसटी कैटेगरी वालों की। तो फ्रेंड्स एसटी कैटेगरी वालों की 2016 में यहाँ पर 77 परसेंटेज गई थी। मैं यहाँ पर फ्रेंड्स 77 परसेंटेज की बात कर रहा हूँ, ना कि 77 Marks की।
तो फ्रेंड्स, इस बार आपको यहाँ पर लगभग इससे 10 नंबर ज़्यादा या फिर लगभग 8 नंबर ज़्यादा मान लें तो भी दोस्तों आपको यहाँ पर लगभग 83 से लेकर 85 के बीच में Marks लाने होंगे, जिससे आपको यहाँ पर जो भी आपकी सबसे अच्छी ग्रुप सी की पोस्ट है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट या फिर कस्टम डिपार्टमेंट की, वो पोस्ट आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इस प्रकार से देख सकते हैं, इस हिसाब से अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।